Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक lipstick की रिव्यू, जो कि Faces Canada की comfy matte cream lipstick की रिव्यू मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं। इससे पहले भी मैंने आपके साथ Faces Canada की comfy matte cream lipstick की रिव्यू शेयर किए हैं। डोंट you mind बोल के उनका कुछ नेम था, कॉपर ऑरेंज शेड का था वो lipstick. लेकिन इस बार जो मैं शेड आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये है मेक ए विश। जी हाँ, ये जो lipstick का नेम है ये है मेक ए विश, इनका नेम है। एंड तो ये lipstick जो है ये मैंने पर्पल से परचेज़ किया था एंड इनका प्राइस लिया था थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, ये थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़ इनका एम आर पी है। एंड डिस्काउंट पे अगर आप ख़रीदते हैं तो थोड़ा बहुत कम हो जाता है। अगर आप तीन चार कलर लेते हैं तो, तो थोड़ा बहुत आपको डिस्काउंट इसमें मिल जाती है। एंड मैंने एक ही शेड लिया था। एंड ये जो शेड है ये है मेक ए विश, जो कि एक प्रॉपर न्यूड शेड में मैंने लिया है, क्योंकि न्यूड कलर लेने से ये होता है ना कि मैं डेली यूज़ कर पाती हूँ lipstick को, क्योंकि डेली बेसिस पे ना उतना ज़्यादा डार्क कलर पसंद नहीं आती है। तो न्यूड कलर बहुत ही अच्छा होता है डेली बेसिस के लिए यूज़ करने के लिए। तो मैंने ये जो शेड है ना ये मैंने डेली बेसिस के लिए लिया है मेक ए विश। ब्यूटीफुल एक न्यूड शेड है जो कि आपको मैं अभी यूज़ करके भी आपको दिखाऊंगी। एंड ये जो lipstick है ये हाइड्रेटिंग है, कंफर्ट बहुत ज़्यादा देती हैं आपकी लिप्स पे। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ आती हैं ये एंड कोकोआ बटर भी इसमें ऐड है जो कि आपकी लिप्स को मॉइस्चराइज एंड सॉफ्ट बना के रखती हैं। And dark and pigmented lips अगर आपकी हैं उसे भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो कम करने में हेल्प करती हैं। एंड comfy matte lipstick है, यहाँ पे लिखा ही गया है कि ये comfy matte lipstick है, तो ये आपको एक कंफर्टेबल मैट लुक आपको देती हैं। आपके लिप्स बहुत ज़्यादा लाइट वेट लगते हैं ये lipstick अप्लाई करने के बाद। ओके, इसे आप तीन साल तक यूज़ कर सकते हैं आराम से। एंड ये मेड इन इंडियन प्रोडक्ट यहाँ पे लिखा गया है, पैराबिन फ्री प्रोडक्ट है ये। ये कंफर्टेबल होती हैं आपकी लिप्स के लिए। मैट क्रीम टेक्सचर है ये, हाईली पिगमेंटेड ये lipstick है। एंड वन स्ट्रोक एप्लीकेशन पे ही आपको पता चलेगा कि इसका पिगमेंटेशन कितना ज़्यादा इसका है। वन स्ट्रोक एप्लीकेशन में ही आपको इसका पिगमेंटेशन पता चलेगा दोस्तों। एंड ये कुछ इस तरीके की कार्डबोर्ड बॉक्स के साथ आती हैं, आप देख सकते हैं। ये कुछ इस तरीके की बॉक्स के साथ आती हैं, यहाँ पे लिखा गया है इस तरीके का जो है सब कुछ Faces Canada comfy matte and इस वाले पोर्शन पे जस्ट यहाँ पे लिखा गया है कि ये जो lipstick है ये नॉन ड्राइंग फार्मूला है, लॉन्ग स्टे फार्मूला है, वन स्ट्रोक एप्लीकेशन पे ही ये आपको पता चलेगा। एंड यहाँ पे आपको सारे डिटेल्स लिखा गया है। एंड सो चलिए दोस्तों मैं इसे आपको ओपन करके दिखाती हूँ। एंड बॉक्स के ऊपर भी आपको lipstick के नेम एंड नंबर देखने को जो है आपको मिल जाएंगे। एंड ये है lipstick जो कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे Faces Canada लिखा गया है। सो ये जो क्रीमी matte lipstick है ये आ, आ, कुछ कुछ ना मेबेलिन की क्रीमी मैट की तरह मुझे लगती है इनका पैकेजिंग। एंड पीछे के साइड आपको नेम एंड नंबर देखने को मिल जाएंगे। एंड ये है lipstick, बहुत ही ब्यूटीफुल पैकेजिंग होती है इनकी। एंड इनका कलर जो है ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होती है। एंड अगर आपको एकदम पाउडर matte lipstick पसंद नहीं है, आपकी लिप्स जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती हैं पाउडर matte lipstick अप्लाई करने से या तो फिर लिक्विड matte lipstick अप्लाई करने से, तो आप क्रीम lipstick अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इससे आपकी लिप्स जो है वो मॉइस्चराइज भी रहेंगे एंड आपकी lipstick की लुक जो है वो matte finish आएंगे। तो चलिए मैं इन्हें अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। सो दोस्तों मैंने इसे अप्लाई कर लिया है एंड आप देख सकते हैं इनकी जो कलर है ये कुछ इस तरीके का है, peachy pink sort of a shade है। ये एकदम ब्यूटीफुल lipstick है, एकदम ऑसम कलर है, everyday sort of a shade है ये एंड पीची पिंक शेड है। एंड इनकी पैकेजिंग बहुत सुंदर है, इसे आप बैग में भी इजीली कैरी कर सकते हैं। एंड वन स्ट्रोक एप्लीकेशन आप इनका कलर देख सकते हैं, ये कितना ज़्यादा ऑसम शेड है, कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल कलर है, आप देख सकते हैं। lipstick पे भी लिखा गया है Faces Canada एंड इनका जो कटिंग है lipstick का ये भी आप देख सकते हैं एंड कलर भी आप देख सकते हैं। सो, कितना ज़्यादा प्यारा शेड है। अगर आप एवरीडे कॉलेज जाती हैं, ऑफिस जाती हैं, घर पे भी lipstick लगाना पसंद करती हैं तो आप इस तरीके का शेड डेली यूज़ करने के लिए आप रख सकते हैं। आप देख आप देख सकते हैं इनकी जो पैकेजिंग है। ओके एंड ये आप इस तरीके से बंद करेंगे तो ये क्लिक साउंड के साथ बंद हो जाएगा एंड इनका शेड आप देख सकते हैं दोस्तों।
बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, क्रीमी टेक्सचर है, बिल्कुल भी आपके लिप्स को ड्राई नहीं करती हैं। अगर आपको इस तरीके का क्रीमी lipstick पसंद है तो आप इसे ले सकते हैं। थोड़ी देर बाद ये थोड़ा सा सेट हो जाती हैं लिप्स पे, लेकिन एकदम से पाउडर मैट नहीं है, ये ट्रांसफ़र होती है दोस्तों। ओके, ये ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा होती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी पी रहे हैं ग्लास पे, कप पे, ये ट्रांसफ़र होती है। लेकिन इसे टचअप करना भी इजी है, आप इसे इजीली बैग से निकाल के टचअप कर सकते हैं। तो ये ऑसम lipstick है, बहुत सारे लोगों को मैट पसंद नहीं आती हैं, तो आप इस तरीके का कलर, इस तरीके का फॉर्मूला वाला lipstick आप यूज़ कर सकते हैं। एंड ये बहुत ही अच्छा शेड में आते हैं, मतलब बहुत सारे शेड इनकी अवेलेबल है। मैंने एक और रिव्यू किया था आपके साथ शेयर, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके चेक कर सकते हो। एंड इस तरीके का न्यूड शेड एवरीडे के लिए परफेक्ट है, टीनेजर्स के लिए भी परफेक्ट है। तो दोस्तों ये रहा मेरा आज का रिव्यू, जो कि है Faces Canada की comfy matte cream lipstick की रिव्यू। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा मेरी वीडियो को, and please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। खुश रहिए, हैप्पी रहिए एंड ये lipstick आप ट्राई कर सकते हैं। आपको ये कहीं भी मिल जाएगा, पर्पल पे, नायका पे, या तो फिर आप Faces Canada की आउटलेट से भी इसे आप परचेस कर सकते हैं दोस्तों। So bye bye.